हे भगवान, आज तो सुबह से ही मौसम ने बारिश लगा रखी है। दिन भर में पचासों बार पोछा मार मार कर मेरी तो कमर टेढ़ी हो गई। Anjali जैसे ही पोछा लगाकर उठती है, बाहर से आती उसकी ननद आंचल कीचड़ वाले सैंडल से पूरे जमीन पर गंदगी मचा देती है। आंचल, ये तुमने क्या किया? मैंने अभी अभी पूरे फर्श को पोछे से सुखाया था, तुमने मेरा काम बढ़ा दिया। ननद घमंड में अकड़ जाती है। श्योर श्योर Anjali भाभी, सारा दिन काम तो आप ही करती हो, मैं तो मटर गश्ती मारकर आ रही हूं ना। चिल्लम चिल्ली सुनकर सास सुषमा आती है। अरे क्या हो गया, मच्छी बाजार जैसी आवाज कहाँ से आ रही है? देखो ना मम्मी, एक तो मैं सुबह की गई हूँ, थक कर आई हूँ, ऊपर से भाभी आते ही मुझ पर दाना पानी लेकर चढ़ गई, जरा सा फर्श क्या गंदा हो गया। ये सुनते सास बहू पर भड़क जाती है। क्यों री Anjali बहू, एक तो मेरी बेटी नौकरी पर से थक कर आ रही है और उसे पानी देने के बदले तू बातें सुना रही है। देखो तो मेरी बच्ची कितनी भीग गई है, अब लाम घोड़ी के जैसी खड़ी क्या है, तौलिया लेकर दे। जी सासू माँ, ये लीजिए सासू माँ, बता दीजिए खाने में क्या बनाना है। बोल बेटी तो क्या खाएगी? माँ देखो ना कितना सुहाना बारिश का मौसम हो रहा है, भाभी को बोलो पकौड़ी बना लेंगी। लेकिन सासू माँ, प्रदीप जी के आने का टाइम हो रहा है और ससुर जी भी शाम को सैर पर से आने वाले हैं। हाँ तो खाना थोड़ा लेट बना दियो, पहले जाकर चाय पकौड़े बना, चार फुलके सेकने भी भारी लगते हैं बहू रानी को, जबकि दिन भर ऐश मारती हैं। सास का कसा हुआ ताना बहू के दिल पर चाकू की तरह लगता है। वह रोते हुए रसोई में आके चाय पकौड़े बनाती है। मम्मी जी, आंचल, चाय पकौड़े बन गए हैं। हाँ तो रख दो और जाओ, मेरे पकौड़े पर नजर मत टिकाना, एक नहीं देने वाली मैं। बड़े तेवर से ननद भाभी को भगा देती है। Anjali रात का खाना तैयार करके सबको परोसती है। सब लोग आ जाइए, खाना लग गया है।
अरे वाह, खुशबू तो बड़ी लाजवाब आ रही है। क्या बनाया है बहू?
पापा जी, मैंने बड़ी वाली कढ़ी और रोटी बनाई है। ये भी कोई खाना है? मेरा तो देखकर पेट भर गया। और कढ़ी के साथ पुलाव चावल अच्छे लगते, रोटी कौन खाता है? ननद जी चावल खत्म हो गए थे इसलिए बनाना पड़ा। इतनी जल्दी चावल खत्म हो गए? जब रसोई का राजकाज मेरे हाथों में था, एक चावल का कट्टा मैं महीने भर चलाती थी, मगर तेरा हाथ जब से पड़ा है महीना कभी पार नहीं होता, राशन पानी खत्म कर देती है। इनको इससे क्या मतलब मम्मी, कमा कर थोड़ी लाना है, बस बनाना है और सारा दिन फैल कर सोना है। कमाने में जिसकी कमर टूट रही है उसकी टूट रही है। सास ननद बेचारी बहू को मिर्ची के जैसे तीखे ताने मारती हैं, जिससे वहीं खड़े खड़े Anjali की आंखों में आंसू आ जाते हैं। तभी ससुर सुरेंद्र कहते हैं।
अरे बस भी करो, जब देखो दोनों माँ बेटी दाना पानी लिए चढ़ी रहती हो। बेचारी बहू से घर का काम संभालना नौकरी से कम नहीं होता।
ससुर को पक्ष में बोलता देखकर दोनों जलकर खाक हो जाती हैं। सब सोने चले जाते हैं। बेचारी बहू देर रात तक गंदे बर्तन धोती है और रसोई साफ करती है।
अच्छा किया जो रात को ही बर्तन मांज कर निपटा दिया, सुबह उठकर जल्दी से नाश्ता पानी बना दूंगी।
आ गई तुम? कितनी देर लगा दी।
आह माँ।
क्या हुआ Anjali, तुम ठीक हो?
हाँ जी, वो आज सुबह से ही कमर की नस खिंच रही है, दर्द भी है। आप सो जाइए।
तुम दिन भर इतना काम करती हो, लाओ मैं बाम लगा दूं।
इतने में कमरे के बाहर से गुजरती हुई ननद अंदर झांकती है। अच्छा जी, तो ये महारानी प्रदीप भैया से अपनी सेवा करवा रही है, सेवा के बदले मेवा तो मिलना चाहिए। <laughs> चिड़कोली ननद इस बात की चुगली अपनी माँ से जाकर लगा देती है। अगले दिन सुषमा बहू को बहुत डांट लगाती है। क्यों री बहू, शर्म लाज धोकर पी गई है क्या, जो मेरे बेटे से सेवा करवा रही है? नहीं माँ जी, वो कल कमर बहुत दुख रहा था इसलिए। हाँ हाँ, आज कमर का बहाना है, कल को पैर भी दबवाएगी, जबकि सुबह की रोटी सब्जी बनाकर सारा दिन मटर गश्ती मारती है, फिर भी महारानी को थकान चढ़ जाती है। अगर मेरी बेटी की तरह दस घंटे की नौकरी करनी पड़ेगी तब कैसे करेगी? बेचारी बहू की सुबह भी दोनों माँ बेटी ताने देके करती हैं। पैंतालीस डिग्री के पारे की गर्मी में बेचारी बहू ननद पति के लिए टिफिन बनाती है और सास ससुर को नाश्ता भी देती है, जबकि आलसी ननद एक तिनका भी नहीं हिलाती, बल्कि सच धज के टशन से निकल जाती है। सासू माँ, ससुर जी ने नाश्ता कर लिया है, मैं भी नाश्ता कर लेती हूँ, रात में नहीं खाया था। जैसे ही बहू खाने की प्लेट लगाती है तभी सास बेटी के गंदे कपड़े दे जाती है। बहू ये ले, आंचल के सारे दफ्तर के कपड़े गंदे हो गए, इसे धो देना। जी माँ जी, खाकर धो दूंगी। बस, और तेरा काम ही क्या है, खाना बनाना और सोना, मेरी बेटी की तरह थोड़ी करती है। सुषमा अपनी बहू के खाने पर टोक लगाते हुए बस अपनी नौकरी वाली बेटी के गुण गाती है, जबकि Anjali का सारा दिन एक पैर पर घर के काम करते हुए निकल जाता था। सुन, मशीन मत लगाना, बिजली फूकती है, हाथ से धो लियो कपड़े। यूं ही काम में पूरा दिन बीत जाता है। शाम को ननद मुंह चढ़ाकर आती है और टिफिन झनक कर बोलती है, भाभी ये क्या टिंडे बना के दिए थे? अरे कमाने तो आपको जाना नहीं होता, कम से कम खाना तो बढ़िया बना लिया करो। पता है मेरे सारे कलीग इतना बढ़िया खाना लाते हैं, डेली कोई सोयाबीन चाप लाता है तो कोई मलाई कोफ्ता शाही पनीर लाता है। अरे ये तो थेथर हो गई, इज्जत का फालूदा बनाना अच्छा लगता है, बस जैसे तैसे झाड़ू पोछा घसीट दिया, दो बर्तन करके रोटी पानी क्या कर देती है, पहाड़ उलट देती है। चुपचाप सास ननद के ताने सुनकर रोते मन से Anjali कमरे में आ जाती है और रो रो कर आंखें लाल कर लेती है। प्रदीप उसके आंसू देखकर सब समझ जाता है।
क्या करूं, माँ भी मेरी है, बहन भी मेरी और पत्नी भी। मैं किसी एक के साइड से नहीं बोल सकता।
तभी ससुर राम प्रसाद कहते हैं,
प्रदीप बेटा, मैं तेरी दुविधा को समझ सकता हूँ। एक तरीका है इन दोनों माँ बेटी को सीधा करने का। क्या पापा?
ससुर बेटे को कुछ सिखाते हैं। अगले दिन सुबह Anjali अपने कमरे से नहीं निकलती। उधर सास ननद उसके इंतजार में टकटकी लगाए थी। ये आज मैडम जी को हुआ क्या है, नौ बजने वाले हैं, इतनी देर तक तो मेरा चाय नाश्ता कमरे में दे जाती हैं, अभी इसकी अकल ठिकाने लगाती हूँ। आंचल माँ के पास आती है जो सर पकड़े बैठी होती है।
हाय मेरा सर ककड़ी के जैसे फटने को हो रहा है। ओहो हो, अरे मैया री मैया, प्रदीप ये बहू कहाँ है आज?
माँ कल से Anjali का बदन बुखार में तप रहा है।
लेकिन अभी दोनों माँ बेटी इसी उम्मीद में बैठी थी कि बहू बिस्तर से उठकर सब करेगी, तभी डॉक्टर जांच करके ऐसा कहते हैं।
देखिए इनको वायरल फीवर है, इनके ख्याल रखिएगा और प्रॉपर बेड रेस्ट देना है इनको। सुना तुमने Anjali, अब तुम कुछ भी नहीं करोगी।
ऐसे कैसे जी, मुझे ननद जी का नाश्ता बनाकर देना है, माँ जी को तीन टाइम का खाना कौन देगा? तभी सास ननद हिचकिचाते हुए बोली, उसकी कोई जरूरत नहीं है भाभी, हम देख लेंगे। ननद जी आप तो नौकरी करती हैं, घर नौकरी दोनों कैसे संभालोगी? माँ है ना, वो कर लेंगी। आ चल बेटा, मुझसे अब चूल्हे के आगे खड़ा भी नहीं हुआ जाता, खाना तो बना दिया, बाकी झाड़ू बर्तन सब मैं समेट लूंगी। दोनों माँ बेटी पर काम का सारा बोझ आ जाता है। जहां बढ़ती उम्र में इतने बड़े घर की साफ सफाई करने में सास को नानी याद आ रही थी, तो वहीं नौकरी वाली बेटी के पसीने भी पानी की तरह बह जा रहे थे। हाय राम, कहाँ फंस गई, इतनी गर्मी में खाना बनाने में मुझे तो मौत आ रही है। घर संभालने से ज्यादा तो नौकरी करना आसान है। लेट होने के चक्कर में आंचल जली कच्ची पक्की रोटी सब्जी बनाकर रख देती है और रसोई भी फैला छोड़कर नौकरी पर चली जाती है। पीछे से सारा काम सास पर पड़ जाता है। हे भगवान, देखो तो इस लड़की ने जितने का खाना नहीं बनाया किचन का कबाड़ा मचा दिया। कहीं स्लैब पर आटा फैला कर छोड़ गई है और कितने बर्तन लगा दिए हैं। सास धीरे धीरे बर्तन धोती है, लेकिन एक टाइम के बर्तन भी उतने ज्यादा थे कि उसे ही धोते धोते दो तीन घंटे बीत जाते हैं। हाय माँ, मेरे तो गोड़े कमर दोनों एकदम टेढ़े हो गए, पता नहीं बहू इतना सब अकेले कैसे करती है बेचारी। गुजरते एक से दो दिन काम करने के बाद ही दोनों माँ बेटी को बहू की कदर पता चलने लगती है। जहां नौकरी पर से आने के बाद भी दो टाइम का खाना बनाने में भी ननद झिकझिक करती है।
अरे और कितनी देर लगाएगी बेटी, अब क्या रात के बारह बजे रोटी खिलाएगी? जल्दी ला।
अरे ला रही हूँ बाबा, खून पी जाओ आप सब मेरा। हाँ नहीं तो। बेटी गर्मी से पसीने में भीगी बिल्ली होकर खाना बनाकर लाती है। रोटी हाथ में लेकर माँ कमियां निकालने लगती है। हे भगवान, ये कैसी चली पपड़ी जैसी रोटी बनाई है, ऐसा लग रहा है जैसे भट्टे में से झुलसा कर लाई है। और सब्जी इतनी विधवा सी क्यों लग रही है, हल्दी डालना भूल गई थी। मम्मी ज्यादा कमियां मत निकालो, जो बनाया है चुपचाप खा लो, वरना बनाऊंगी भी नहीं। पहले ही नौकरी करके आती हूँ, आपको क्या है, आप दो दिन भर घर में पड़े पड़े रहना, कोई काम और धंधा तो है नहीं। अपनी बेटी का ऐसा कहना सुषमा को तीर की तरह चुभ जाता है और उसकी आंखों में आंसू भर आते हैं। तभी खटपट सुनकर बहू कमरे से बाहर आती है। आज तक मैंने बहू को इतना कुछ कहा, उसने कभी मुझे जुबान नहीं लड़ाया। बेचारी हर बार सुनकर रह गई, मेरी बेटी ने मुझको सुना दिया। हाँ भाई, नौकरी वाली है तू, आज मुझको समझ में आ रहा है बहू कितना करती थी, मैंने उसकी कदर नहीं की।
माँ जी, मैं तो आज भी करने के लिए तैयार हूँ, बस इतना चाहती हूँ कि ज्यादा नहीं तो आप मुझे थोड़ा ही मान सम्मान दे। घर संभालना भी आसान नहीं होता है। इस बात का एहसास ननद को भी हो जाता है, जिसके बाद वह भी नखरे करना छोड़ देती है। और अब सुषमा के लिए उसकी नौकरी वाली बेटी और बहू दोनों एक बराबर थीं।